हेलो गाइस, नमस्कार, सुप्रभात, गुड मॉर्निंग। मैं Akash Jain और एक बार हम फिर वापस मिल रहे हैं किसके ऊपर? Scholars के ऊपर। तो दोस्तों, हम लोगों ने अभी तक, अभी तक टाइटल पढ़ा सबने, हम लोगों ने अभी तक इंटीरियर ऑफ the earth खत्म नहीं किया, ठीक है, और मैंने नया चैप्टर चालू कर दिया, कौन सा? Minerals एंड रिसोर्सेज, या फिर बोलूं minerals एंड रिसोर्सेज, ठीक है ना, राइट। तो हमने कौन सा चैप्टर स्टार्ट कर दिया? Minerals and resources. तो किसी के दिमाग में कौतूहल हुआ कि भाई अभी तक हमने इंटीरियर ऑफ अर्थ खत्म नहीं किया, उसमें वॉल्केनिक इरप्शन पूरा का पूरा एज it is रखा हुआ है, बट स्टिल अभी हम लोगों ने उस चैप्टर को छोड़ के, उस टॉपिक को छोड़ के minerals और rocks स्टार्ट कर दिया। एनी कारण, कोई पर्टिकुलर कारण ऐसा क्यों करा मैंने या ऐसा क्यों कर रहा हूं, ठीक है। तो चलिए भाई मैं अभी बता देता हूं आपको, पॉइंट क्लियर कर देंगे, बट उससे पहले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज आप लोगों के लिए कि अपकमिंग टेंथ ऑफ सितंबर से हम लोगों के टाइमिंग्स भारी मात्रा में बदल रहे हैं, ठीक है ना। हम लोगों के जितने भी टाइमिंग्स हैं वो सारे के सारे बहुत ही भारी मात्रा में बदल रहे हैं। और क्या भारी मात्रा में बदल रहे हैं मैं आपको बता देता हूं। हमारे जो टाइमिंग्स हो रहे हैं एमसीक्यू सेशन, यानी कि दिन में दो सेशन है। पहला पूरा थ्योरी सेशन होगा, पूरा का पूरा, ठीक है, और इवन डेज भी स्विच हो रहे हैं, ठीक है। तो पहला पूरा का पूरा थ्योरी सेशन मैं आप लोगों के साथ लूंगा, and the second will be, ठीक है ना, दूसरा जो सेशन है that is completely MCQ session, और वो आएगा रात को नौ से दस पे, ठीक है, right. It might be eight to nine और नाइन टू टेन, ठीक है, दोनों में से कोई भी एक सेशन होगा। मोस्ट, मोस्ट अप्रोप्रिएट हम लोग कल तक आप लोगों को ये चीज क्लियर कर देंगे, ठीक है, राइट। तो चलिए गाइस, ये था अबाउट हमारा सेशन चेंज हो रहा है, जो टाइमिंग्स चेंज हो रहा है जो, ठीक है ना, और एक थ्योरी सेशन और उसके साथ एक एमसीक्यू सेशन, यानी कि दिन में दो बार मुलाकात करेंगे। कह रहा हम तो वैसे भी दिन में दो बार मुलाकात ही करते थे, ठीक है ना। तो दो सेशन है हमारे दिन के अंदर, पूरे दिन में, ठीक है। उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट एक चीज, ठीक है, बोर्ड्स के आ गए हैं सैंपल पेपर। माना तुम लोग इलेवेंथ में हो, लेकिन बोर्ड्स के आ गए सैंपल पेपर और अगले साल तुम्हें भी देना है पेपर, तो एक बार उन पेपरों से थोड़ा सा रूबरू हो जाओ। और अगर किसी को एक्चुअली देखना है कि भाई क्या एनालिसिस निकला है बोर्ड के पेपर का, तो आप आराम से जाएं। कल हमारी दिन में एक वीडियो अपलोड हुई थी लगभग तीन बजे, क्लास कंडक्ट किया था मैंने दिन में तीन बजे। उस तीन बजे की क्लास में I have a detailed discussion on the sample paper of the board.
ठीक है, राइट, कि किस तरीके का पेपर है, कितना आप एवरेज मार्किंग दोगे, क्या मेंटालिटी रखी गई है पेपर को बनाते समय, इन सारी चीजों के बारे में डिस्कशन कल दिन की 3 बजे की वीडियो में मैंने आप लोगों से किया है फॉर विद CLASS 12, ठीक है, राइट। तो चलिए भाई हम लोग ज्यादा विलंब नहीं करते और आज का सेशन चालू करते हैं कि भाई आज का जो हमारा सेशन है वो आज का सेशन है हमारा किसके ऊपर, Minerals and Rocks के ऊपर। mineral आपके चैप्टर में से हट गया है तो आपके पास बचा क्या, सिर्फ और सिर्फ rocks. मैंने उसको जोड़ा किसके साथ, किसके साथ जोड़ा, मैंने उसको जोड़ा वॉल्केनिक इरप्शन के साथ। क्यों मैं उसको वॉल्केनिक के साथ जोड़ रहा हूं, क्या कारण है मेरा उसको वॉल्केनिक के साथ जोड़ने का, ठीक है ना। मैं आपसे कुछ क्वेश्चन पूछूंगा, कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिएगा, सिर्फ 5 तक काउंट करूंगा। पहला क्वेश्चन, हम minerals की बात कर रहे हैं, mineral कहां पे मिलता है, ठीक है। पहला क्वेश्चन ये रहा, आपको mineral कहां पे मिलता है। Your time starts now, 5 4, here we go, 3, जल्दी जल्दी कमेंट सेक्शंस, 2 एंड लास्ट 1, ठीक है। Minerals मिलता है अर्थ के क्रस्ट में, अंदर, इंटीरियर ऑफ द अर्थ। चलिए दूसरा क्वेश्चन, mineral की जगह स्पेसिफाई कर दी मैंने, कहां मिल रहा है आप लोगों को mineral? या तो अर्थ के क्रस्ट पे मिल रहा है, अर्थ की सरफेस पे मिल रहा है, या फिर सरफेस के अंदर मिल रहा है, यानी कि interior body of the earth, ठीक है, राइट। सेकंड क्वेश्चन, rocks कहां मिलते हैं या कहां कहां होते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 2 वापस से सुन ले, पांच तक, 5 सेकंड का समय दूंगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 2, rocks कहां मिलते हैं या कहां कहां होते हैं, ठीक है। 5 सेकंड का समय ये शुरू हुआ आपका। 5, कमेंट सेक्शन में देना है, 4 3 2, here we go, last count, 1, that's it. चलिए बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। The correct answer is on the surface of the earth और इंटीरियर ऑफ द अर्थ। हो गई कहानी खत्म। अब आया मेरा आज का प्रश्न नंबर 3। अब यह बताओ कि वॉल्केनो कहां से आता है या लावा कहां से आ रहा है। प्रश्न नंबर 3 है, लावा कहां से आ रहा है। थर्ड क्वेश्चन, समय दे रहा हूं, गिनती चालू करूंगा 1 से। Time starts now, here we go, 1 2 3 4, जल्दी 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 फटाफट से देना जवाब, एंड 5। हो गया काम खत्म। अब देखो जवाब, लावा आया अर्थ के इंटीरियर से।
तो अब देखो एक रिलेशन समझो, जो लावा अर्थ के इंटीरियर से आ रहा है उसी इंटीरियर से निकल के आ रहे हैं mineral और उसी इंटीरियर से निकल के आ रहे हैं रॉक, यानी कि there is a relation between lava, mineral and rock. या ये मैं कहूँ सीधी सीधी सी बात कि मैं 2900 किलोमीटर पे अर्थ के इंटीरियर में नहीं जा सकता, मैं 3600 किलोमीटर पे नहीं जा सकता, मैं 6378 किलोमीटर पे नहीं जा सकता। तो फिर मुझे क्या पता कौन सा mineral नीचे मिल रहा है, ठीक है। फॉर that मुझे पता होना, कैसे पता चलेगा? तो यानी कि something has been come out from the interior of the earth और उसने बोला देखो इंटीरियर में ये ये चीज मिलती है, कुछ अंदर से बाहर आया, अपने साथ सब कुछ लेके आया। Then we come to know कि अर्थ के इंटीरियर में ये भी मिलता है, इसकी इतनी डेंसिटी है, इस डेप्थ पे मिल रहा है। तो हो गया ना relation that volcanic eruptions, minerals, rocks, volcanic eruptions, minerals, rocks, तीनों एक साथ जुड़ गए। अगर इरप्शंस नहीं होंगे तो आपको ग्रेटर डेप्थ के ऊपर रखे हुए minerals के बारे में, ग्रेटर डेप्थ पे पड़े हुए पत्थर के बारे में कोई कहानी पता नहीं चलेगी। तो अगर उनको जानना है तो वॉल्केनिक इरप्शंस पढ़ना पड़ेगा। That is why I club both the chapters. क्यों क्लब किया? The only reason of clubbing both the chapter is the volcanic eruptions help us in the study of minerals and rocks. It is only the volcanic eruptions that brings out the minerals as well as rock from the greater depth into the earth's surface, and that comes out and tell us about the quantity of mineral that we are getting from the interior of the earth, as well as the state of the minerals, as well as the kind of the rock. आया समझ में क्यों हमने क्लब किया? This is the only reason, that's why I club this thing. ठीक है, चलिए so guys will start up with the session. Volcanic eruption से रॉक तक की कहानी पे लेके जाऊंगा, ठीक है, चलो है ना, आ जाओ। तो आ, हम लोगों के प्लस के कोर्सेज के साथ जुड़ने के लिए गाइस आप लोग हमारा सब्सक्रिप्शन कोड अप्लाई कर सकते हैं AKJ01, ठीक है, एंड आपको मिलेगा 10% इंस्टेंट डिस्काउंट, ठीक है। चलिए, बीइंग एन एजुकेटर मैं आपको क्लास 11th और CLASS 12th की यहाँ पे geography पढ़ाता हूं और हम लोग geography एक बहुत ही सिंपल और सिस्टमैटिक मैनर के अंदर यहाँ पे कुछ अलग क्रिएट करने के लिए पढ़ते हैं, ठीक है। चलिए, बग्स एंड बंटी, अगर आपको कुछ इनअप्रोप्रिएट लगता है ड्यूरिंग द वीडियो और कुछ इनअप्रोप्रिएट कंटेंट है, so that you can report. Description के अंदर लिंक्स अवेलेबल हैं, ठीक है, and if it is found to be the correct you'll win lots of lots of prizes, ठीक है।
बात करते हैं यहां पर सब्सक्रिप्शन की, ठीक है ना। सब्सक्रिप्शन की बात करें तो प्लस के अंदर आपको मिलता है सबसे पहले घर बैठे पढ़ाई, unlimited access to all the courses. उसके अलावा आप इंडिया के टॉप एजुकेटर से पढ़ रहे हैं, there will be regular doubt clearing sessions and now the MCQ sessions that has been initiated by each and every teacher, ठीक है। Mentorship and guidance, study material, practice test series, live test series and batch courses. तो many more things has been lined up for you at a single place, ठीक है ना, राइट। चलिए, so now what about the pricing. अगर हम प्राइसिंग की बात करें, 12 months plus 2 month subscription free plus 10% off अगर आप लोग हमारा कोड अप्लाई करते हैं AKJ01, ठीक है। 12 मंथ्स का cost got reduced to 13,500 only, ठीक है, राइट। चलिए, now the features of the iconic subscriptions, ठीक है। अगर हम आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन की बात करें तो यहां पर आपको मिलता है पर्सनल मेंटर, ठीक है, live doubt solving access, weekly report card, उसके अलावा parent connect will be there, study planner, it's a kind of a thing like कि आप लोग कहां पे लैक कर रहे हैं और आप लोग कहां पर प्लस में हैं, so that you can analyse and then justify, ठीक है। चलिए, अब अगर हम लोग प्राइसिंग की बात करें अबाउट this, तो यहां पर प्राइसिंग आता है 12 months plus 2 months again minus 10% off, तो यानी कि 14 मंथ्स का जो सब्सक्रिप्शन कॉस्ट हुआ that cost 25,200 rupees only, ठीक है। चलिए गाइस, हम लोगों ने इंटीरियर ऑफ अर्थ को पढ़ा, about the interior of earth पढ़ा, पूरा का पूरा हम लोगों ने यहां पे कहानी पढ़ ली। अब हम चलते हैं किसके ऊपर, वॉल्केनिक इरप्शंस के ऊपर। किसके ऊपर चलते हैं हम लोग? वॉल्केनिक इरप्शंस के ऊपर चलते हैं और सबसे पहले देखते हैं वॉल्केनिक इरप्शंस हैं क्या, ठीक है। चलिए, उससे भी पहले एक चीज कि जो लावा बाहर आता है वो अपने साथ क्या-क्या लेकर आता है उसको देखो। लावा जब भी बाहर आएगा, ठीक है, वो प्रोकलिस्टिक डब्रिस, छोटे-छोटे अलग-अलग तरीके के पत्थर, वॉल्केनिक बॉम्ब्स, ऐश, ठीक है, dust particles, some sort of gases that can be harmful for us, as well as they are nitrogen compounds, sulfur compounds, minor amounts of chlorine gas, hydrogen and argon, ठीक है, ये सारी गैसेस वो अपने साथ लेकर के बाहर आता है, ठीक है। सो लुक, यहां पर आपको इसमें इसके अंदर आपको मिलेगा क्या? The mineral, the content of the mineral, ठीक है, राइट। तो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली आपको यहां पर minerals मिल रहे हैं, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं आगे कि कितने तरीके के वॉल्केनिक इरप्शंस होते हैं ऑन द बेसिस कितना फ्लो है, कितना गाढ़ा है, कितना पतला है, ठीक है, राइट। उसके अलावा कितना मटेरियल कंटेन करता है, किस तरीके का मटेरियल कंटेन करता है, किस जगह पे है, उसके बेसिस पे we have 4 to 5 types of volcanic eruptions, ठीक है। चलिए हम लोग सबसे पहले चलते हैं पहले वॉल्केनिक इरप्शन के ऊपर, shield volcanoes. Shield volcanoes basically सबसे ज्यादा फ्लो करने वाले वॉल्केनोज होते हैं, नंबर 1, ठीक है। ओशंस के आसपास, सीज के आसपास आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। इसके अलावा इन वॉल्केनोज की जो एक्सप्लोसिविटी होती है, मतलब एक्सप्लोजन करने की tendency, that is comparatively very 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 less, ठीक है, लो एक्सप्लोसिव होते हैं। बट जहां से वॉल्केनिक इरप्शन निकल रहा है, अगर वहां पे पानी जाता है, देन द एक्सप्लोसिविटी इंक्रीजेस, ठीक है, तब ये थोड़ा सा एक्सप्लोसिव हो सकता है। It comes out in the form of the fountains, ठीक है ना, फाउंटेन्स की फॉर्म में बाहर आते हैं, ठीक है, राइट, ओके। चलिए, now we have, it is formed by the eruption of highly fluid, सबसे ज्यादा फ्लूइड मटेरियल, सबसे ज्यादा फ्लूइड लावा से चलता है, पहली चीज, which travels farther and forms thinner flows that are more viscous lava. Next, shield volcanoes are found wherever fluid silica, silica means SiO2, silica reaches the surface of the earth. However, they are most characteristics of ocean island, ocean islands के आसपास, ठीक है ना, volcanism with hot spots और with continental rift volcanoes. Continental rift volcanoes का मतलब इस तरीके से shifting and then it comes out. So it is, uh, somewhat near to that of oceans. The shield volcanoes are the largest of all the volcanoes on the earth. Earth पर मिलने वाले जितने भी volcanoes हैं उन सब में सबसे बड़े शील्ड volcanoes हैं। अच्छा और जीता जागता एग्जाम्पल है हवाई वॉल्केनोज, ठीक है, are the most famous examples of these, ठीक है। Most volcanoes are mostly made up of basalt, a kind of a material, ठीक है ना, जो कि फ्लूइड टेंडेंसी रखते हैं। For this reason these volcanoes are not steep, ऐसा स्टीप स्लोप नहीं है, यूं फैले हुए हैं, right. See we have an example. So अगर यहां पे पानी इंपोर्ट होता है, अंदर गया, तो देयर विल बी अ डुम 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 बड़म बड़म बाम बुड़ुम बुड़ुम बुड़ुम, a kind of a blasting will be there. Otherwise कुछ नहीं है। Look, look over here like this, see a kind of a blast will be there, methane explosion, क्योंकि गैसेस बाहर निकलेंगी इसमें से, ठीक है, huge amount of gases will be there. So, uh, here we have littoral, ठीक है ना। Uh, what does this exactly denotes? It denote, देखिए लावा आके पानी में मिला, so it creates a explosion, ठीक है, right. This is known as vent, see, and this is lava fountain, ठीक है, राइट। नेक्स्ट शील्ड वोल्केनोज, ठीक है, लो एक्सप्लोसिविटी that I have discussed, ठीक है। The upcoming lava moves in the form of a fountain and throws out the cone at the top of the vent. They include the largest volcanoes on the earth such as Tamu Massif and Mauna Loa, ठीक है। And this is one amongst those volcanoes which are not only restricted to the earth surface, they are, uh, found also on the Venus as well as on the other planets such as Mars, ठीक है। Along with the name, they are known as Olympus Mons, ठीक है, on Mars and Sapus Mons on Venus. So they can be found on other planets as well, ठीक है। Next we have, second we have composite volcanoes. Comparatively viscosity high होती है, थोड़ा सा ज्यादा गाढ़ापन इनके अंदर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, right. Uh, uh, composite volcanoes are characteristics by the eruptions of cooler and more viscous lava. Cooler मतलब ठंडा और ज्यादा जिसकी विस्कोसिटी है उसका इरप्शन हो रहा है, मतलब कंपैरेटिवली इतना ज्यादा गर्म नहीं है। These volcanoes often result in explosive eruptions along with lava, large quantity of pyroclastic material and ashes find their way, यानी कि यहां पर धुआं, एशेस बहुत ज्यादा होंगे और प्रोक्लास्टिक मटेरियल काफी ज्यादा होगा और एकदम से यूं फाउंटेन करके बाहर निकलेगा, ठीक है। तो it means there will be a steep slope और ऐसे यूं बाहर निकल रहा है, ठीक है। Look at the example, see this is the example, right. These are the ashes that has been forming out, see the steep slope and it goes down, ठीक है। एंड दिस इज कंपैरेटिवली थोड़ा सा गाढ़ा है, ठीक है, right. Okay, now this material accumulates in the vicinity of the vent opening, sledding to the formation of layer. This makes the mounts appear at a composite volcanoes, ठीक है, right. We have an example, Mount Etna and Mount Fuji are the best example of such kinds of volcanoes. Now we have the third kind of volcano. तीसरा कौन सा वोल्केनो है? तीसरा, ठीक है, that is what, caldera, ठीक है ना। कैल्डेरा क्या होता है? It's a special name, it's a kind of a different kind of volcano जो कि बहुत ज्यादा एक्सप्लोसिव है, ठीक है ना। ये क्या है? बहुत ही ज्यादा एक्सप्लोसिव है। और एक्सप्लोसिव क्यों है ऐसा कहते हैं?
कि जहां से लावा बाहर आ रहा है उसके नियर विसिनिटी में इस लावा का सोर्स है बहुत बड़ा, ठीक है ना। क्या बोलते हैं? The source of the lava is in the near vicinity और a close vicinity of the eruption. तो वो इतना डेंजरस हुआ कि फट गया एंड इट कम्स आउट, ठीक है, राइट। और वो पूरे स्ट्रक्चर को पूरी तरीके से कोलैप्स डाउन कर देता है जहां पे वो अकर्ड होता है, राइट। चलिए, we have caldera are the most explosive, सबसे ज्यादा एक्सप्लोसिव वॉल्केनोज होते हैं अर्थ के क्रस्ट के ऊपर। दूसरा, they are usually so explosive that when they erupt, जब वो बाहर आते हैं, they tend to collapse on themselves, पूरा धराशायी कर देंगे, rather than building any tall structures. यानी कि आपको यहां पे कोई टॉल स्ट्रक्चर बनता हुआ नहीं दिखेगा। Look at the example, then you come to know. First look at the example, see this is an example, पूरी तरीके से खत्म कर दिया। Okay, look this one also, right? Here we have, this is the source, yeah okay, this is the source, might be possibility, not sure. This is the source, और ये बहुत बड़ा माउंटेन है और पूरी तरीके से कोलैप्स हो गया, देखिए पूरा खाली है, it completely collapse, empty from the inside. And what rest up, what about the others? See, there is a steep slope. Here we don't have a steep slope, but a kind of a slope building will be there. ठीक है ना, right? Okay. Uh, they collapse. Depressions are called calderas. Their explosiveness indicates that the magma chamber supplying the lava is not only huge but it is also in the close vicinity. यानी कि जो मैग्मा चैम्बर उसको लावा सप्लाई कर रहा है अंदर से, जहां से सोर्स है उसका, वो बहुत ही ज्यादा क्लोज है इरप्शन के। अच्छा, ओ I forgot, look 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 look, just go back. Now here we have a look, look at this, you can easily watch this. See, this is a mountain range, पूरा इंटरनल स्ट्रक्चर कोलैप्स है, खाली है, and this lava is in a close vicinity. See how dangerous it will be कि पूरा का पूरा स्ट्रक्चर कोलैप्स हो गया। So it's a kind of a caldera. Yeah, it's a kind of a caldera. You can watch out the source even. आप सोर्स भी देख सकते हो, ठीक है, right? You can watch out the source even. So uh, look at this, है ना, right? So this is a kind of a caldera volcanoes. Example, Crater Lake in Oregon.
Right, this is an example. See, this is also the picture. Okay, now third one, the flood basalt. Flood basalt and last fifth one जो था, that is mount, uh, mid oceanic ridge. These are one of the longest और सबसे ज्यादा बेसलैंड, सरफेस लैंड बनाते हैं रेंजेस का। ये काफी ज्यादा फ्लो करते हैं और लंबा तक फ्लो करते हैं, काफी ज्यादा लंबा फ्लो करते हैं, ठीक है। फ्लड बेसल्ट का अगर मैं एग्जाम्पल लूं तो बहुत अच्छा एग्जाम्पल है इंडिया के अंदर Deccan trap. Deccan trap is the best example. ये पूरा का पूरा फ्लड बेसल्ट है नीचे से, ठीक है ना, राइट, पूरा का पूरा फ्लड बेसल्ट है, है ना, right, okay. So flood basalt provinces, these volcanoes outpour highly fluid lava, highly बहुत ज्यादा फ्लूइड मतलब liquid, that flows for long distances. अगर गाढ़ापन होगा तो ज्यादा लंबा नहीं जाएगा, बट इट इज फ्लूइड और काफी ज्यादा इरिप्शन निकलता है, बहुत ज्यादा, ठीक है, right. Some parts of the world are covered by thousands of square kilometers of thick basalt. They can be, they can be as thick as, they can be as thick as 100 of kilometers. अगर if we talk about the individual, 100 or 10, 20, 50, 40, so it, it depends upon the kind or the place, ठीक है ना, it, it varies from place to place, ठीक है ना, right. तो it can be as thick as 10 kilometer, 15 kilometer, 20 kilometers. So thickness varies if we talk about the individual. अगर हम individual की बात करें, so there can be a series of flows with some flows attaining thickness of more than 50 meter. Individual flows may extend for hundreds of kilometers. ठीक है, if we talk about the individual, then it can expand up to hundreds of kilometers. ठीक है, now we have an example of the flood basalt. The Deccan traps from India, presently covering most of the Maharashtra plateau, are a much larger flood basalt province. काफी ज्यादा बड़ा, काफी ज्यादा लंबा चौड़ा है, ठीक है। It is believed that initially the trap formations covered a much larger area than the present. ऐसा माना जाता है कि अभी जो वो जगह ऑक्यूपाई कर रहा है कंपैरेटिवली उससे पहले बहुत ज्यादा जगह, मतलब, uh, this flood basalt is in greater areas, but now the division has been occurred, few of the, uh, surfaces get inside submerged in the seas, and all these reasons will be there. The most famous US example of the flood basalt province is the Columbia River, ठीक है, basalt covering southeast of Washington state and extending all the way to the Pacific and into Oregon. Oregon, we have seen the example of Crater Lake of Oregon, ठीक है, right? Here we have the example. See, it's, it's a kind of काफी गाढ़ापन नहीं है इतना ज्यादा. See, it's a flowing like this, ठीक है ना। तो generally it's a kind of a fluid, fluid है ना। नेक्स्ट लास्ट आता है हमारे पास क्या, mid oceanic ridge. Mid oceanic ridge का मतलब क्या हुआ? मिड मतलब बीच में, ओशियानिक मतलब ओशन के अंदर, रिज मतलब ऊंचा उठ गया, है ना। देखो ये मिड ओशियन और ये ऊंचा उठ गया, है ना। तो यहां से लावा आउटपोर हो रहा है और ओशन में फैल रहा है, and it extends up to thousands of hundreds of kilometres, और फैलता जाता है और पूरा बेस बना लेता है। तो it is as big as the ocean. आप कंसिडर कर सकते हो, सोच सकते हो कि ओशन कितना बड़ा है। एंड सी दिस एग्जाम्पल, ये देखिए मैग्मा आउटपोर हो रहा है, ठीक है। इट इज समथिंग लाइक कि कोई अर्थक्वेक वेव है and that earthquake wave strikes at the bottom of the ocean and its epicentre will be in the mid ocean. So the lava comes out and then it starts moving. And look, it, it goes to the base of the continent. So the whole ocean has been covered. पूरा का पूरा ओशन कवर्ड हो जाएगा. The complete ocean has been covered. So they can be very big. काफी बड़े हो सकते हैं, ठीक है। And they are always in the mid oceans, ठीक है। वो आपको जनरली कहां मिलेंगे? They are generally be in the mid oceans, ठीक है। These volcanoes occur in the ocean areas, number one thing. There is a system of mid-ocean ridges more than 70,000 kilometers long that stretches all the ocean basin. The central portion of this, we have some examples. ठीक है? Kolbeinsey Ridge, segment of mid-Atlantic Ridge north of Iceland in the Arctic Ocean. First example. Second, Mohnis, sorry, Mohnis Ridge, ठीक है। Third, it is basically between Greenland and Spitsbergen, ठीक है, right, and south of Iceland, fourth one. So here we have some of the examples of mid oceanic ridge. तो यहां पर हमने पांच तरीके के वॉल्केनिक इरप्शंस को पढ़ा, पांच तरीके के वॉल्केनिक इरप्शंस के बारे में समझा कि पांच तरीके के वॉल्केनिक इरप्शंस कौन-कौन से हो सकते हैं। पहला शील्ड, दूसरा कंपोजिट, थर्ड कैल्ड्रा। फटाफट से कमेंट सेक्शन में जल्दी जल्दी मेंशन कीजिए, I am just counting to 20। चलो ठीक है, मैं तीन नाम बोल चुका हूं, दो नाम आपको और बोलने, और बहुत ही बेहतरीन होगा, बहुत ही बेहतरीन होगा कि अगर आप पांचों नाम बोल दे तो, ठीक है। I just count to 20, here we go, 20, 19, 18, 17, 16. Comment sections में please mention all the 5 kinds of volcanic eruptions, types of volcanic eruptions. बीच में भुला देते हो गिनती। 15, here we go, 14, 13, 12, 11, 10, here we go, 9, 8, जल्दी चलिए, काउंटडाउन जा रही है, ठीक है, राइट, सैटेलाइट लॉन्च हो रही है हमारी। 7, 6, 5, here we go, 4, 3, 2, 1, 0। चलिए ओके, पांचों नाम मैं वापस बता देता हूं। पहला शील्ड वॉल्केनोज, दूसरा कौन सा कंपोजिट, तीसरा कैल्डरा, चौथा फ्लड बेसल्ट, पांचवा मिड ओशियानिक रिज। ठीक है, अब क्या हुआ, ये जरूरी तो नहीं है ना कि अगर लावा नीचे से ऊपर आया और वो बाहर आ जाए पूरा का पूरा। इट इज समटाइम लाइक के, अ, कहीं बीच में फंस गया in the earth crust and over there it cools down. So it is sometime happens that a few segment of the lava, a few segment of molten magma are still remain inside the crustal portion of the earth. ठीक है, at different different locations in different different manners, and on that basis we forms a volcanic landforms. उसके basis पे we form what? We form a volcanic landforms. ठीक है, volcanic landforms का मतलब volcanoes है, landforms मतलब जमीन बना रहे हैं। ठीक है, that how the volcanoes are exactly forming the base crust. Clear, right? तो now we have the volcanic landforms. और देखिए volcanic landforms कितने तरीके के हैं। सबसे पहला बैथोलिथ। बैथोलिथ का मतलब it is a place, it is a part of original magma chamber. What does it say? Original magma chamber. तो ये हुआ बैथोलिथ, एक्चुअल चैम्बर है। फिर उसके बाद आता है laccolith. It's a dome shaped, it's basically a dome shaped. कैसा शेप है? डोम शेप्ड है, कहीं ऊपर जाके बनता है। It is very close and a near vicinity of the earth crust. ठीक है ना, अर्थ क्रस्ट के बहुत क्लोज विसिनिटी में होगा। And even there is a formation of this laccolith dome on the crust of the earth. ठीक है, the best example are the, these are the domes of Karnataka. ठीक है ना, कर्नाटका रीजन में we have a dome shapes. ठीक है ना, crustal portions have the dome shapes, small small hikes will be there. ठीक है ना, so they have a laccolith base. ठीक है, उसके अलावा this straight moving is what? That straight moving is ठीक है, this straight moving is dyke, ठीक है। उसके अलावा we have a linear move like sill, this is a stock and all these things will be there, ठीक है। So on this basis we have different kinds of landforms. See, uh, again laccolith ऊपर जा रहा है, बैथोलिथ, ठीक है, बैथोलिथ से डाइक ऊपर फ्लो करके लेके आ रहा है and it is moving out, ठीक है, राइट। अब देखिए दो तरीके के rocks हैं ऑन द, देखिए जो मॉल्टा, मॉल्टन लावा है, when it cool down on the earth crust it forms a structure of igneous rocks. फिर वो इग्नियस rocks थोड़ा सा पुराना हुआ, it converts to sedimentary. फिर और ज्यादा पुराना हुआ, कन्वर्ट टू मेटामॉर्फिक, और फिर वो वापस मॉल्टन हो गया तो वो लावा निकला और बाहर आके बैठ गया, वापस से igneous. So this cycle goes on, igneous, sedimentary, metamorphic, lava, high temperature, वापस से बाहर आया and again it forms igneous. तो एक ही पत्थर है जो घूम रहा है, it's a kind of a rock cycle, घूमती जा रही है, घूमती जा रही है, घूमती जा रही है। Rocks can get converted from sedimentary to igneous as well, वापस से, no issue will be there. But once it goes to metamorphic and at a high pressure, when it comes in a contact of lava, it becomes molten. ऊपर लेके आया, igneous बना दिया। So lava outbrings the rock material in the liquid form and once it cool down, it converts to igneous rocks. सबसे नया नवीन प्राचीन पैदा हुआ igneous, ठीक है, और बुजुर्ग हैं मेटामॉर्फिक, ठीक है। The cooling may take place either on reaching the surface and also inside the crust portion, और उसको अगर कूलिंग क्रस्ट पोर्शन में हुई तो उसको बोलेंगे intrusive forms. Intrusive forms. Why intrusive forms? But it forms in the internal part of the crust, forms different different patterns, ठीक है। Depending on the location of the cooling of the lava, igneous rocks are classified as volcanic rocks. Volcanic rocks जब सरफेस पे आके कूल होंगे, प्लूटोनिक rocks जब क्रस्ट के अंदर कूल डाउन होंगे। So there will be a two time types of rocks forms in the igneous part. One volcanic, that is above the surface, one plutonic, that is interior of the crust, ठीक है। The lava that cools within the crustal portion assumes different forms. These forms are called intrusive forms, ठीक है। चलिए अब सबसे पहले चलते हैं बैथोलिथ। बैथोलिथ मतलब बात, मतलब बेस, बेस मतलब जहां से एक्चुअली मे बी पॉसिबिलिटी के लावा कभी आए। It is a huge part, it is a huge part, ठीक है। और it forms at the greater depth, बहुत ज्यादा डेप्थ पे होगा, लार्ज डोम्स बनाता है, ठीक है। They appear on the surface only कब? जब डेन्यूडेशनल प्रोसेस होगा। से for example look, this is the base for the lava, here is a batholith, ठीक है, और ये सरफेस है। अब क्या होगा, डेन्यूडेशनल प्रोसेस से ये हट गया, ये हट गया, धीरे धीरे इरोड होता जा रहा है, खत्म होता जा रहा है, खत्म होता जा रहा है। एट लास्ट जब ये ऊपर की पूरी लेयर चली गई, we have at the bottom what? Batholith. Then we come to know that here is the base of the lava, ठीक है, right, from where it emerges out, ठीक है। They cover large areas and at times assume depth that may be several kilometres, काफी लंबा होता है। These are granitic bodies. Batholiths are the cooled portion of magma chambers, ठंडे होते हैं। Next we have laccoliths. Dome shaped बनाते हैं, near to the earth crust आते हैं, ठीक है, क्रस्ट पे भी डोम शेप का फॉर्मेशन होगा, पाइप के थ्रू ऊपर आते हैं, it's a kind of a dikes, pipe के थ्रू ऊपर आ रहा है, ठीक है, and it forms a crustal portion. It resembles the surface volcanic domes of composite volcano. Only these are located at some lower depths or deeper depths. It can be regarded as a localized source. Lower depths पे होंगे और localized source है कभी-कभी आउटपोर होने के, ठीक है ना। Example, the Karnataka plateau is spotted with domal hills of granite rock. So it's example of that only. ठीक है, now we have lapolith, phacolith and sills. ठीक है, राइट, देखिए, as and when the lava move upwards, जब लावा धीरे धीरे ऊपर आएगा, a portion of the same may be tend to move in the horizontal direction, इस तरीके से लीनियर लेयर, मैंने सिल दिखाई थी अभी, whereas it finds a weak plane, थोड़ा कच्चा हिस्सा बनेगा। It may get rested in different forms in case it develops into a saucer shape, lapolith, saucer shape, ठीक है, इस तरीके से। The wavy mass of intrusive rocks at times is found at the base of the synclines, ठीक है, राइट, और उसके बाद धीरे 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 वो मैग्मा चैम्बर तक और डेंस हो जाएगा, that is known as phacoliths, ठीक है। एंड अगर वो शीट्स बना रहा है थिक मटेरियल की या पतली लेयर बना रहा है काफी ज्यादा, so that is known as sills, right. चलिए, now we left up with the dikes only. Dikes मैंने अभी आपको दिखाया कि वो एक लेयर है, ये बैथोलिथ है और उससे एक पाइप की फॉर्म में ऊपर आ रही है, ठीक है, that is known as dikes. So dikes, when the lava makes its way through the cracks, cracks के through, and fissures develop in the land, it solidifies, ठंडा होगा, almost perpendicular to the ground. See, look, if, if you want to look at this, look, this, this is perpendicular to the ground. Again we have this is perpendicular to the ground.
ठीक है, these are known as dykes. ठीक है, right, okay. It gets cooled in the same position, और ऐसे ही ठंडा होगा, ठीक है, to develop a wall like structure, एक वॉल लाइक स्ट्रक्चर बना लेगा। Such structures are known as dykes. Example western Maharashtra area. ठीक है, these are considered the feeders for the eruptions that led to the development of the Deccan Plateau. ठीक है, these are basically the feeders. ठीक है, a kind of the feeders they act like. ठीक है, तो चलिए गाइस, ये हुआ हमारा वॉल्केनिक इरप्शंस जिसको हम लोगों ने rocks के साथ जोड़ा। अब आपको आई थिंक क्लियर हो गया होगा why we, uh, why we talked about these rocks and, uh, these volcanic eruptions on a same pitch. ठीक है ना, सेम पिच पे मैंने बात करी दोनों में। ठीक है, अब इनसे हम लोग जब बाहर आएगा वॉल्केनिक इरप्शन और वो ठंडा होने के बाद बनाएगा पत्थर, रॉकी बेसिस। ठीक है, minerals जो कि हमारे चैप्टर में से हट गया है, अगर हम बात करें कि डिफरेंस क्या है in minerals and in rocks, तो सिर्फ एक डिफरेंस मुझे दिखा जनरली अगर मैं नोट करूं, mineral जिसमें क्वालिटी ऐड हो गई और रॉक जिसमें क्वालिटी ऐड नहीं हो पाई। mineral जिसमें क्वालिटीज ऐड हो गई और रॉक जिसमें क्वालिटीज ऐड नहीं हो पाई, तो वो रॉक बन गया और एक mineral बन गया। इट कम्स आउट, आउटपुट ठंडा होगा and then it forms the basic structure, surface बनाया किसका, rocks का, जो कि कहलाते हैं सबसे प्रिमिटिव rocks और we call them as igneous rocks. ठीक है, फिर उसके बाद धीरे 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 नीचे बैठेंगे, they come to be known as secondary sedimentary. फिर और नीचे बैठा, और प्रेशर और फॉर्म्स चेंज हुई, metamorphic, again they goes down, break down, वापस से ऊपर आएंगे, they forms the igneous rocks again. So the cycle of the rocks will goes like this, round and round and round and round, कहीं से भी कहीं पे भी आउट इन हो सकता है। ठीक है, सो गाइस आज के इस सेशन के लिए इतना ही, यहीं पे हम अल्प विराम लेंगे। अगर आपको कुछ डाउट है please follow the comment sections. ठीक है, आप लोग वहां पे अपने डाउट्स को बता सकते हैं। While during the sessions will have these doubts clear for you one. ठीक है, तो चलिए गाइज आज के लिए इतना ही। और ये हमारा जो chapter interior of the earth था पूरी तरीके से खत्म हुआ और इसको हमने कनेक्ट किया था किससे, Minerals and Rocks से। तो अगला सेशन पूरा का पूरा रॉक पे होगा वन गो में। ठीक है, अभी बहुत सारे ऑफर्स प्रिवेलिंग हैं ऑन Unacademy. अगर आप लोग 9 मंथ्स, 12 मंथ्स, 15 मंथ्स, 18 मंथ्स का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको 2 मंथ्स CBSE एक्स्ट्रा फ्री। ठीक है, और अगर आप हमारा कोड अप्लाई करते हैं you will get a instant 10% discount. You can download the Unacademy application from Google Play Store as well as App Store. Search with the name Akash Jain and you can get through the courses. ठीक है, तो चलिए गाइस यहीं पे अल्प विराम लूंगा, अपनी वाणी को अल्प विराम दूंगा। अगर आपको हमारा ये सेशन पसंद आया हो तो please like it, share it, as well as subscribe the Scholars channel. अगर कोई नया है और अभी तक अगर किसी ने नहीं किया तो जल्दी जाइए and like, please press the bell icon for the more updates related to the sessions. And और हमारे सेशंस के टाइमिंग्स भी चेंज हो रहे हैं, मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में आपको बताया है। तो चलिए गाइस, यहीं पे अल्पविराम लेते हैं, फिर मुलाकात करेंगे परसों एक और नए सेशन के साथ, एक और नए टॉपिक के साथ। तो let's crack it with Unacademy. जल्द मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए घर पे रहें, सुरक्षित रहें and have a happy and a energetic learning. ठीक है, थैंक यू।